राम राम साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल और Facebook page H R farming यानी हरियाणा खेती में। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी दवाई बताने जा रहा हूं जो घास को परमानेंट ख़त्म कर देती है। एक बार गिरने के बाद घास जो है एक डेढ़ महीने तक उगता ही नहीं है। लेकिन वो दवाई गिरने से पहले कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको पूरी जानकारी, पूरी डिटेल देने वाला हूं कि उस दवाई के साथ आप क्या क्या मिला सकते हो, कौन कौन सी दवाई उस दवाई के साथ मिलाने पर वो दवाई ज़्यादा काम करती है, एक सौ दस परसेंट, एक सौ बीस परसेंट काम करती है, और इन सभी बातों का जिक्र मैं वीडियो में करने वाला हूं। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहे और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब बटन के साथ जो बेल आइकन का बटन है उसको भी दबा लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। ये आप देख पाएंगे दोस्तों मीरा इकहत्तर, सभी भाई जानते होंगे मीरा इकहत्तर के बारे में। ये हरियाली को बिल्कुल भी नहीं चाहती, सभी प्रकार के घास को खत्म कर देती है। कोई भी घास हो, एनीवन, छोटी पत्ती का, सकरी पत्ती का, मोटी पत्ती का, कोई भी घास, और स्पेशल मोथा घास जिसे डीला बोलते हैं, जो मोथ बोलते हैं, जिसे मोथा घास बोलते हैं, उसको ये परमानेंट खत्म कर देती है। दोस्तों इस दवाई के साथ आप और क्या मिला सकते हैं मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले हम इस दवाई को टंकी में घोलते हैं। ये आप देखिए दोस्तों, ये भुजिया टाइप में आती है, ये आप देख पा रहे होंगे। इस दवाई के साथ इस दवाई के साथ लेना हमें यूरिया खाद। आप देख पा रहे होंगे एक गिलास यूरिया खाद। ये देखिए दोस्तों, एक गिलास यूरिया खाद आपको इस दवाई के साथ लेना है। अच्छे तरीके से घोलिए दोस्तों। पानी को ऐसे ऊपर से घेरेंगे दोस्तों, पानी को आप ऊपर से ऐसे घेरेंगे तो यूरिया खाद और जो मीरा इकहत्तर है वो जल्दी घुल जाएगा। तो जितना हो सके थोड़ा ऊपर से पानी डाले ताकि जल्दी घुल सके, नहीं तो अगर आप पानी डालते रहेंगे यूरिया खाद जल्दी नहीं घुलेगा, मीरा इकहत्तर भी नहीं घुलेगी। इसलिए पानी को थोड़ा ऊपर से डाले, क्योंकि यूरिया खाद की खासियत है वो ऊपर से पानी डालेंगे तो जल्दी घुलेगा। तो इसके बाद जो अगली दवाई हमें लेनी है वो आपको दिखाता हूं, गोड़। ये देखिए दोस्तों, गोड़ लुणखा साटी के लिए स्पेशल है। इसकी डोज की बात करूं तो जो डोज है इसकी दस ग्राम पर टंकी की आपको लेनी है, दस ग्राम पर टंकी दोस्तों।
गोल दवाई के साथ हमें गूंद जरूर लेना है। आप कोई भी कंपनी, किसी भी कंपनी का गूंद यूज कर सकते हैं। मैं धानुविट का यूज करता हूं क्योंकि ये सबसे बढ़िया गूंद है। और इसकी जो मात्रा है दस ग्राम पर टंकी आपको लेनी है। इन सभी दवाइयों को मिलाकर आप जो है अपने खेत में डालते हो तो सभी प्रकार के घास खत्म हो जाएगी। लेकिन मैंने कहा था कि कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। वे विशेष बात यह है दोस्तों कि खड़ी फसल में जब आपकी फसल आपने लगा दी अपने खेत में, तब इस दवाई का प्रयोग आप नहीं कर सकते हो। या फिर आपकी फसल चल्लू है, चल्लू फसल में इस दवाई को आप नहीं डाल सकते हो। फसल खत्म होने के बाद ही इस दवाई का प्रयोग आपको अपनी फसल में करना है, नहीं तो आपकी जो फसल वो खराब हो जाएगी। मान लीजिए आपने अपनी फसल का लास्ट बार काटा है, लास्ट बार काटने के बाद आप जो है इस दवाई का प्रयोग कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप चल्लू फसल में आपकी फसल जो है चल्लू हो चुकी है और उसमें इस दवाई का प्रयोग करते हैं घास के ऊपर, तो आपकी फसल प्योर खत्म हो जाएगी, बढ़ जाएगी बिल्कुल। तो इन बातों का विशेष ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब बटन के साथ जो बेल आइकन बटन है उसको भी दबा लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। जय जवान जय किसान।